नमस्ते, welcome back to my channel simple tips by Seema. प्राकृतिक सौंदर्य को बनाए रखने का सबसे आसान तरीका रिसाइकल। फूलों और नारियल के छिलकों का पुनः प्रयोग करने का ये शानदार तरीका आज मैं बता रही हूँ। मैंने लिए हैं गेंदे के सूखे फूल। सजावट के समय हम इन फूलों का उपयोग करते हैं, उसके बाद ये सूख जाते हैं तो मैं, हम इन्हें फेंक देते हैं यूँ ही। पर इन्हें फेंकिए मत और इनका यूज़ इस तरह से करेंगे तो एक बहुत ही अच्छा इन फूलों का यूज़ होता है। सूखे छिलके नारियल के और ये सब चीज़ें हमने ग्राइंड कर लिया है और इनका पाउडर एक अच्छी ये बना लिया है। और जो इनका ये छिलका बच जाता है उन्हें भी फेंकिए मत, इन्हें अपने पेड़ों और पौधों में, घर के गमलों में डाल दीजिए तो उसका भी अच्छा यूज़ हो जाता है। और ये पाउडर को में हमने रोज़ वाटर डाला है और इसमें गंगा जल डाल के एक अच्छी तरीके से डो बना लेना है। और हाथों की उंगलियों की सहायता से, हल्के हाथों से एक छोटी-छोटी स्टिक इनकी तैयार कर लेनी है। और ये इन्हें दो दिन धूप में, एक ही दिन धूप में रखने से ये पूरी अच्छी तरीके से सूख जाते हैं और इनका अच्छा उपयोग होता है। पूजा के समय हम इन्हें जला देते हैं भगवान के सामने, तो ये इनका धूप अच्छी सुगंध, एक अच्छा की सुगंध से होता ही है, साथ में हवा में उड़ने वाले कीटाणु भी इससे नष्ट हो जाते हैं। और ये देख सकते हैं छोटी-छोटी स्टिक इस तरह से बना के रख लीजिए और एक ही दिन में ये धूप में सूख जाते हैं और बहुत ही अच्छी इनकी खुशबू होती है। इस तरह से हम सारी स्टिक तैयार कर लेंगे और ये बन के तैयार हो गई हैं। प्रकृति का साथी बने फूलों और नारियल के छिलकों का सही इस्तेमाल।